नेता प्रतिपक्ष और कॉंग्रिस पार्शत दल द्वारा हाल ही में पदस्थ हुए निगमायुक्ष आशी सीह से मुलाकात की और उन्हें समस्याओं के बारे में बताया। और बात भी सुने इसको लेकर निगमायुक्ष आशी सीह ने कहा कि वह कभी भी पक्ष और विपक्ष में अंतर नहीं समझते हैं। चाहे तो इंदौर की नेता प्रतिपक्ष उजयन के विपक्षी दलो के नेताओं को फोन लगा कर इस बात की पुष्टी कर सकते हैं। मैं भली बाती वाकिफ हूँ तो मुझे लगता है कि आप लोगों ने जो भी समस्याइं बताई हैं और जो भी चिन्ताएं जाहिर की हैं। इसे दूरूप से जन्ता से जोड़ी हुई चीज़ें हैं आप लोग चिन्ता के बीच में जादा रहते हों। और आपकी जिम्मेदारी है और आपके मादम से मेरी भी जिम्मेदारी है कि मैं उस अभी चीज़ों का निर्वाहन नक्से करो। इस दौरान निगमायुक्त ने कहा कि वहाँ ऐसी व्यवस्था कायम करेंगे कि सभी की बात सुनी जा सके और समस्याओं का निराकरण किया जा सके। इसके लिए उन्होंने कॉंग्रिस पार्शत दल को कहा कि वहाँ अपनी शिकायत हमेशा लिखित रूप में दे। साथ ही उन्हें आश्वस्थ किया कि जो भी समस्याओं बताई जाएगी उन्हें प्रार्थमिक्ता के साथ हल किया जाएगा। दोरान कॉंग्रिसी पार्शत दल के नेताओंने परिचा सम्मेलन नहीं होने ग्रीन बैल्ट की जमीन शौचाले निर्मान करने आवारा श्वानो पेजल प्रशिक्षन विहीन निगम कर्मचारियों निगम नहीं आने वाले पार्शतों को मान दे बंद करने की मांग करते निगम के अयुक्त हैं बनकर आए है और उनसे शहर की जनता को सभी पारशदों को बहुत उमीद है कि वो नगरनिगम में आयुक्त बनकर आये है और जिस तरह के पिछले तीन वर्श से नगर निगम में कारे चल रहे हैं परीशद नहीं होना जन्ट सुन्वाई बंद हो जा कोई man in charge नहीं बनाया जाना इन सारी समस्याओं को लेकर उन्होंने बहुत अच्छा आस्वाशन दिया है कि मैं पहले भी collector देवास में रहा हूँ और हर तरह की मैंने समस्या sort out की है तो आप निश्चिंद रही है और भी मेरा काम शुरू भी नहीं हुआ है तो मेरा काम आप देखिए किस तरह से होता है और मैं एक एक पत्र को बहुत गंबीरता से लेता हूँ और उस पे हर पत्र पे वर्क करता हूँ और हर पत्र का जवाब में return में देता हूँ तो हमें बहुत आश्वासन मिला है और आगे देखिए अगर काम अच्छा होता है या नहीं